क्या हुआ जब एक साधु को रामलला ने बाल रूप में दर्शन दिए? दोस्तों, रामलला के अयोध्या में विराजित होते ही चमत्कार पर चमत्कार हुए जा रहे हैं, जिन्हें सुनकर हर कोई रामलला की भक्ति में मग्न होते जा रहे हैं। और दोस्तों, हमारे रामलला का प्रभाव तो अब विदेशी लोगों पर भी होने लगा है। दोस्तों, अभी यानी 14 फरवरी को दुबई के अबू धाबी में भी विशाल हिंदू मंदिर का उद्घाटन हो गया है, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी गए थे। इससे यह पता चलता है कि सनातन धर्म कितनी तेजी से दुनिया भर में छा रहा है। लेकिन दोस्तों, अभी उस चमत्कार की बात करते हैं जो कि एक साधु के साथ हुआ। कैसे एक साधु को रामलला ने साक्षात दर्शन दिए, सुनने के बाद हर कोई रामलला की भक्ति में डूब रहा है। दरअसल दोस्तों, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद एक साधु महाराज रामलला के दर्शन करने की मन में सोचकर दर्शन के लिए अयोध्या की तरफ रवाना हो जाते हैं। आपको बता दें कि वह साधु महाराज रामलला में बहुत ही ज्यादा विश्वास रखते थे। सुबह उठने के साथ ही राम नाम जपने लगते थे और रात को सोने से पहले भी राम नाम का ही जाप करते रहते थे। और तो और वे सुबह सुबह उठकर ठंडे पानी से नहाकर राम भक्ति करते थे। कई बार तो कुछ लोगों ने उन्हें कहा कि महाराज, अब तो आपकी उम्र ज्यादा हो गई है, आप अपने शरीर को इतना कष्ट न दें, भगवान से अभी वृद्ध अवस्था में आपको क्या चाहिए? तब वे साधु महाराज कहते थे कि मुझे इस उम्र में अपने रामलला से कुछ नहीं चाहिए, लेकिन बस एक बार उनके दर्शन करना चाहता हूं। और इसी आस को लेते हुए जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई, तब 22 जनवरी के दिन किसी सामान्य इंसान का प्रवेश नहीं था, तो वे साधु महाराज 23 जनवरी को रामलला के पास जाने की ठान लेते हैं। लेकिन जब वे Ayodhya Ram Mandir तक पहुंचते हैं तो वे देखते हैं कि तब तक तो बहुत ही लंबी लाइन लग चुकी है, क्योंकि वे बहुत दूर से आए थे, इसलिए जल्दी नहीं पहुंच पाए थे। लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और लाइन में लग गए। जैसे जैसे दिन ढलता गया, सभी भक्तजन दर्शन करके जाते रहे और शाम होती ही चली गई। लेकिन जब तक उन साधु महाराज का दर्शन करने का नंबर नहीं आया, तब तक रात काफी हो चुकी थी और रामलला के सोने का समय हो गया था। तो पुजारी जी ने बाकी बचे हुए भक्तों को कहा कि आप सभी कल आकर प्रभु के दर्शन कर लेना, अभी उनके सोने का समय है। धीरे धीरे करके लोगों की भीड़ वहां से चली गई, लेकिन वे साधु महाराज कहीं नहीं गए और उदास होकर मंदिर से कुछ दूरी पर जाकर बैठ गए और रामलला को स्मरण करने लगे और बोले, हे प्रभु, ये कैसी परीक्षा है आपकी? मैं इतनी दूर से आपके दर्शन करने के लिए आया और आपने मुझे दर्शन ही नहीं दिए। तभी रामलला का ऐसा चमत्कार होता है कि वह साधु महाराज अपनी इंद्रियों पर यकीन नहीं कर पाते। होता कुछ यूं है कि जब साधु महाराज उदास चेहरे के साथ बैठे थे, तभी एक नन्हा बच्चा 5 से 6 साल का साधु महाराज के पास आता है और उनको कहता है कि बाबा, आप उदास क्यों बैठे हैं? तभी वह साधु बच्चे की तरफ देखते हैं। वह बच्चा मुस्कुराते हुए फिर से बोलते हैं, बाबा आप उदास ना होइए, आपको मंदिर के पुजारी जी बुला रहे हैं, जाइए। तभी वह बच्चा उन महाराज को हाथ पकड़कर मंदिर के मेन दरवाजे तक ले जाते हैं और कहते हैं कि आप रुकिए, मैं पुजारी जी को बुलाता हूं। इतना बोल के वो बच्चा वहां से जाता है। तभी पुजारी जी एक हाथ में छोटे बर्तन लिए मेन दरवाजे की ओर आते हैं और साधु को वहां खड़े पाते हैं, तो उनसे पूछते हैं कि है साधु, आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
तब वे महाराज विगतवार सभी बातें पुजारी जी को बताते हैं। तो पुजारी जी कहते हैं कि मैं आपकी बात तो समझ गया, लेकिन आप किस छोटे बच्चे की बात कर रहे हैं? मेरे पास तो कोई बच्चा नहीं आया द्वार खुलवाने के लिए, मैं तो रामलला के सामने रखे दीपक में घी डालने के लिए आया था। तभी साधु हैरान रह जाते हैं और मन ही मन उस नन्हे बच्चे के बारे में सोचने लग जाते हैं। लेकिन पुजारी जी कहते हैं कि आप चिंता ना करें, जब आप यहां तक आ ही गए हैं तो रामलला के दर्शन भी कर ही लीजिए। और पुजारी जी द्वार खोल देते हैं। तब ये साधु महाराज रामलला के दर्शन करते हैं और उनके चमत्कार को नमन करते हैं। और फिर पुजारी जी उन साधु महाराज को रहने की जगह देते हैं और भोजन देते हैं। अगले दिन वे साधु महाराज रामलला के सुबह दर्शन करके अपने गांव के लिए रवाना हो जाते हैं और सभी को इस चमत्कार के बारे में बताते हैं और सभी लोगों को कहते हैं कि रामलला ने उन्हें एक बालक के रूप में दर्शन दिए हैं। ऐसे अनेकों चमत्कार आजकल अयोध्या नगरी में हो रहे हैं। एक बहुत ही बड़ा चमत्कार और जान लीजिए दोस्तों, जब रामलला के मंदिर बनने का फैसला आना था तब एक और चमत्कार हुआ था। इसका एक प्रमाण पत्रकार हेमंत शर्मा की किताब युद्ध में अयोध्या में मिलता है। फैजाबाद जिला अदालत ने 1 फरवरी 1986 को विवादित स्थल का ताला खोलने का आदेश दिया था। जिले के जज कृष्ण मोहन पांडे के इस आदेश के पीछे एक काले बंदर की दैवीय प्रेरणा को माना जाता है। दरअसल उस दिन एक काला बंदर सारा दिन फैजाबाद की जिला अदालत की छत पर बैठा रहा था। जज कृष्ण मोहन पांडे ने उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रकाशित अपनी आत्मकथा में लिखा है, जिस रोज मैं ताला खोलने का आदेश लिख रहा था, मेरी अदालत की छत पर एक काला बंदर पूरे दिन फ्लैग पोस्ट को पकड़कर बैठा रहा। वे लोग जो फैसला सुनने के लिए अदालत आए थे उस बंदर को फल और मूंगफली देते रहे, पर बंदर ने कुछ नहीं खाया, चुपचाप बैठा रहा। फैसले के बाद जब डीएम और एसएसपी मुझे मेरे घर पहुंचाने गए तो मैंने उस बंदर को अपने घर के बरामदे में बैठा पाया। मुझे आश्चर्य हुआ, मैंने उसे प्रणाम किया। वह कोई दैवीय ताकत थी जो कि रामलला के मंदिर पक्ष में ही फैसला करवाना चाहती थी। और कुछ लोग तो उस बंदर को साक्षात हनुमान जी मानते हैं। मुंबई की छियानवे साल की कार सेवक शालिनी रामकृष्णा दबीर विवादित ढांचा विध्वंस की साक्षी रही है। उन्होंने 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे के दिन भी वानर की उपस्थिति के बारे में बताया था। उन्होंने कहा था, वो पल याद आता है जब वो एक दीवार टूटती ही नहीं थी। हम सुबह से मारुति श्लोक बोलते थे, लेकिन कुछ हो नहीं रहा था। क्या करें क्या ना करें की स्थिति थी, क्योंकि पांच बजे सूर्यास्त हो जाता तो हम कुछ नहीं कर पाते। फिर वहां पास के पेड़ से एक वानर आया, वो दीवार पर बैठा। हम सब देखने लगे कि क्या बात है। उस वानर ने इधर उधर सिर घुमाकर देखा और वहां से चला गया और फिर धड़ाम से दीवार गिरी। इसके बाद दो घंटे तक धूल के गुब्बार से हमें वहां कुछ दिखाई नहीं दिया था। अचानक बंदर का आना और दीवार का टूटना किसी चमत्कार से कम नहीं था। और भी अनेकों चमत्कार हुए जो कि रामलला की उपस्थिति को दर्शाते थे। तो दोस्तों, क्या लगता है आपको, कौन था वो छोटा बच्चा जो कि साधु को मंदिर तक ले गया और कौन थे वो बंदर जो कि अदालत की छत पर फैसला आने तक बैठे रहे? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें व वीडियो को एक लाइक जरूर करें। और अगर आप सच्चे राम भक्त हैं और ऐसी ही चमत्कार वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल गुन्नू वॉइस को सब्सक्राइब करें। वीडियो पूरी देखने के लिए धन्यवाद। जय श्री राम।